दमाकेदार प्राइम मूविज देखने के लिए एनेश प्राइम को सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन दबाए कुछ लोगों का नाम उनके काम से होता है मेरा बदनाम होकर हुआ है हिस्ट्री उठा के देख लो दो चीजें हमेशा कॉमन रही है मर्दों का जमाना रहा है और तो निया कि उसे सब होट कहते थे और मैं चल रहा था अब राम छोड़ता है इसे क्या कितने ये लड़की ऐसे याग लगाएगी ये ये मोटी उसने शर्म उतार कर क्या फेंग दी सबने मेरी तरफ देखना ही बंद कर दिया उस आदमी को आवर्ड देना चाहता हूं जिसने सिल्क को आवर्ड देने का सोचा लेकिन भाई साब आप है कौन है वो आइटर नंबर का गिटार थी मैं सूफी गाने का एक तारा बॉस वो स्टार थी और मेरा तो तारा ही डूब गया था कोफिी पीलो पैसे मैं दे दूगा दूसल कोफी लाना यहां मेरे नाम की कोफी फेमिस है पेशे के में चाने वाले हैं समने ने के चारों से पेट्ट हैं पीछे की 40 ओस मेरी है चुनाना चुनाना अब मजबा हो गई फिल्मी सिर्फ तीन चीजों के वज़े से चलती है entertainment, entertainment, entertainment और मैं entertainment हूँ आरे पुछ नहीं है वहाँ उतर नीचे माँ तो मेरे सपनों के दुश्मन है सपने ही है तूच जाएंगे आजा नीचे नहीं आती, मैं नहीं आती गिराओ तुझे गिराओ अहुक्के अपनी बच्ची को गिराएगी आमा गिराएगी तो संभाल भी लेगी बड़े शहर जाकर गिरोगी तो उठाने वाला कोई नहीं होगा आजा नीचे, आजा नहीं आती मैं आजा, आजा नीचे अमा, अमा चिनी रेश्मा का फंडा सिंपल था और सही था जब उपर वाले ने जिंदगी एक दी हैं तो फिर दो बार क्या सोचना उसके पाओं जहां जहां पढ़ रहे थे रास्ता अपने आप बनता जा रहा थे मदरास को उस समय नहीं पता था पर तूफान शहर में आने ही वाला था वो क्या है ना हिस्ट्री उठा कर देख लो दो चीजे हमेशा कॉमन रही है मर्दों का जमाना रहा है और ओरतों ने आफ़त की है लट्टू, कंचे, गिली डंडा मा बेन की गालिया भी सिखाई लड़कों की कपड़े पैनाता था मेरे बाप का बस चलता न तो वो मुझसे लड़किया भी चिरवाता तेरी आम्मा ने कभी कुछ नहीं कहा उससे लड़की की जगब मुझे पैदा किया था इसलिए चुपई रहती थी आम्मा मेरी तरफ दे जो चाहिए वो मेरे पास है तो बता कौन ज्यादा मैं यह लड़का तेरे मुँ में कभी कुछ नहीं रुखता कुछ भी बोल देती है तुम तो अपने हो तुम से क्या शर्माना पर अब थोड़ा सा देख लो असली में जब मेरे हो जाओगे तब पूरी पिक्चर देख लेना तुम अंदर जाओ हा तुम तुम भी अंदर जाओ तुम आउट तुम भी कर जाओ दो साल से वो शराफत से अपने नंबर का इंतजार कर रही थी पर पेट की आग सबसे पहले शराफत को खा जाती है तुम आउट अरे, क्या है? जाओ उगया सेलेक्शन मुझे अक्टर बनना है सर मुझे भी डिरेक्टर बनना था सर मैं दूसरी लड़कियों की तरह डांस नहीं करना चाहती मैं अक्टर बनूंगी सर मैं भी कुछ हटकर फिल्में बनाना चाहता था सर मैं अक्टर बनने के लिए कुछ भी कर सकती हूं मैं डिरेक्टर बनने के लिए कुछ नहीं कर पाया जो इन फोटोज में नहीं है वो देखाऊं क्या मैं अपनी फिल्म की कहानी सुनाओं क्या सर आप मेरी बात सुनी ने रहें आप अपनी फिल्म से निकलो ना सर तू भी अपने सपनों से बाहर आजा तेरी जैसी 25 बैठी हैं बाहर कल 50 हो जाएंगी कुछ नहीं होने वाला तेरा ना तू किसी एंगल से महभूबा दिखती है न बीबी बहुत फीकी दिखती है तू दो जिन से चीनी घा रही हो सर नमकीन कांसे लगोंगी एक मिनट कि यह रख ले जाके कुछ खा लेना और फिर सोचना क्या करना लाइव के साथ एक्टर बनना सबके बसकी बात नहीं है चल्ड़ एक मसाला दो सब्सक्राइब एक मसाला दो सब्सक्राइब कहीं और चले है क्यों रात का शो दोनों अखेले कितने देगा बीस है मेरे लिए बीस रुपे लेले प्राइब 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 कि ना तो किसी एंगल से मैं वुवा दिखती है न बीवी बहुत फीकी दिखती है तुरी की एक्टर वनना सब के बसकी बात नहीं है कि तेरी जैसी 25 बैठी है बार कल 50 हो जाएंगी कम आल गोल्स और एनर्जी और एक मिनट एक मिनट मैं फीकी नहीं हूं कौन हो तुम क्या चाहिए पैचाना नहीं खाने के पैसे देकर आफिस से निकाल दिया था ये लो तुम्हारे पैसे मुझ में कुछ तो बात होगी जो वो बीस रुपए देने को तयार हो गया अरे का है वो लड़की गाना कैसे खतम करूंगा मेरा अरे कहां सिलाओं ऐसी लड़की जो खुद अपना चमड़ा उधेड़ेगी तुम्हारा ये हट्टा देखके तो हर लड़की मैं करूं क्या दर्दबरदाश कर पाओगी अभी तक किया है तो आगे भी कर पाओगी कुछ लोग सोचते हैं जाम आधा भरा हुआ है और कुछ लोग सिल्क जैसे होते हैं जो कहते हैं जाम तो है पीलो फिर सोची जाएगी और सोचेगा कौन वो जो जहलेगा सब्सक्राइब जाएब आपके पीछे से फ्लूट बजा दिया और अगे से गाना कार है तू ए रीड़े एक दिन तुम्हों बेश्यूटिंग या छोड़ दी रीज़ देब आपका काटनेंगे सर क्या बात है अप्टुडेट लग रही हो किस बुढ़े कि शामत आने वाली है अज अकबर देख तेरी पिक्चर चो लगी आज पहना शो दिखना या नहीं देख देख सब को मालूम होना चाहिए हर फिल्म का एक ही हीरो होता है डारेक्टर एवरी फिल्म वन हीरो कौन डारेक्टर यह कोन है डिरेक्टर हां चल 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 अरे चेश्मा तो रिखल ठीक है यह कहां है अम्मा ये पहली फिल्म है ना तिर उठाके देखेंगे के सीट लिए क्या यह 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 नहीं फोरगे सिल्वा गिरिश की पिक्चरी बड़ी वजीतार होती है चिश्मा तो निकाल अम्मा देखना इस फिल्म के बाद मेरी सारी प्रॉब्लम्स दूर हो जाएंगी डांस दिरेक्टर कह रहा था कि मेरा काम बहुत अच्छा है और अम्मा मेरी जिंदगी ना पैक अप से एक्शन पे अब ब्रेक नहीं लगनी दूगी हां देखने देना पिक्चर की हिरोई नहीं है यह हिरोई नहीं अगर यह हिरोई नहीं तो क्या टिकेट का पैसा वापीस मिलेगा कि यह तिरा का नहीं नहीं यह है तेख देख देख शाहिए तेरा गाना है का पैसा तेरा गाना का तेरा गाना है कि यह तो कि यह है और रोईन जी ओटोग्राप तो दीजिए और क्या किया इनोंने अरे पुरी की पुरी फिल्म में दिख रहे हैं नहीं में जी ओटोग्राप तो दीजिए होलिवुड वाले सोच रहे होंगे कि आदमी इंडिया में क्या कर रहा है मेरी दुखान बंद कराने से पहले होलिवुड चला जाता तो मैप बच जाता आपको भी सर ना इज़त की हैबिट नहीं है इतना फेंटास्टिक रिव्यू लिखा जैसे ना आपके हाथ में ट्रोफी होगी ट्रोफी दूसरे हाथ में घटोरा भी आएगा साला फिल्में कहीं भी वह हिरो रीज़न ही नहीं पता तो डाला क्यों नहीं सर क्या ना कि एक आदमी 20-20 लोगों से फाइट करें सारी लड़किया उसको लफ करें ऐसी फिल्में जाती है तुन्हें धिमाग खुजाने को बोल रहा है सर सर एक गाना इब्राहिम सर ने काट दिया था अगर वो था तो मजा जाता कौन सा गाना देख लो देख लो आपी देख लो हाँ हाँ चल दिखा भाई साब तु हॉलिवड ही जा हम तुझे मिस कर लेंगे जा तु हॉलिवड जा फिल्म के जाने निकाल दी तुने तु जान ये ये मोटी ये गाना डाल करना मैं छोटे सेंटरस में फिर्म दुबारा रिलीज करूँगा कुछ तो पैसे वापस आएंगे अब्राम क्या करा तू क्या करा तू अब्राम अब्राम छोड़ दिया इसे क्या कितने तूने सिर्फ पॉजिटिव जिलाया अब्राम निकेटिव अभी भी मेरे पास है तू देख लेना ये लड़की ऐसे याग लगाएगी भ्र्ण जो खांचा करें अब्राम किये लुदा ये ये.. हो अब्रत नहीं, छो कि यृज इए… कि एक टिकट देना है अवे तो फिर आ गया अवे जितने पैसे तूने इस फिल्म को देखने में घर्च किया है उतने में तो सिल्वा गनेश ने एक बार फिर साबित कर दिया कि पैसा कमाने के लिए वो कुछ भी कर सकता है यह फिल्म नहीं एक काली है एसे ही रेस्पेट की हैविट है मुझे यह क्रिडिक लोग जितना मेरी फिल्म को उचालेंगे उतने ही नोड मेरे बैंग में गिरेंगे मुझे लड़की चाहिए उसकी एक जिलक ने जब यह हाल किया है पूरा गाना उस पर होगा तो पागल कर दी कि सबको बुलाओ उसको लेकिन सर मुझे मालूम नहीं हो कौन है कहां से आई थी तो पता लगाओ कोई तो जानता होगा उसको अगर काम किया है तो हवा से आई न झा मुझे माला उसनों टान उसका झांग किया तो हुआ बभाओ कहुआ तो अबंग्स पता हो सानी है बदोhod庵 में और यह हो दो हुआ है किस और अ में अनों के दे हान में पन। किस पुर से अथ पुमान早有 जासे जास से आना है क्या है क्या जी जी कौन है तू क्या है क्या चाहिए पैसे नशेदी है उतारू तेरी फिल्म देखी मैंने आपकी तब से बस आपके लिए पैसा जम्मा कर रहा हूं चूट बोलता साला मैंने कोई फिल्म नहीं की है निकल जाए है निकल जाए है निकल दे मिडल वर्ड इन लाइफ इस अगर अगर वो सेल्वा गनेश पॉर्ट पर दो मिनिट जादा बैठता बीस किलोमीटर पर आर गाड़ी धीरे चलाए लाता तो सबकी लाइफ वैसे ही चलती रहती है कि उस दिन का सूरज रेश्मा को चमकाने के लिए और मुझे जलाने के लिए चड़ा था अब बेबी कुछ और मंगाऊं अब दी और बस तामा बस अब बेबी जिस जिस ने भी मेरे साथ नास्ता किया है ना वह आज फाइफ स्टार में डिनर कर रहा है मेरे साथ मिला लो पूरी दुनिया तुमारे सामने आज जोड़ी खड़ी रहेगी अरे खाओ ना खाओ खाओ और तुम तो बेश्ट बनोगी बीबी मुझे दिखाई दे रहा है तुमारे अंदर बहुत भूख है भूख सिल्क आज से तुम्हारा नाम सिल्क आज से तेरा नाम कीड़ा दास क्या कीडे तो बनाते हैं सिल्क बेवी मैं सिल्वा गनेश हूँ या कीड़ा दास तुम्हारे लिए तो सिर्फ एक मौका हूँ और ये मौका दुबारा नहीं आता बस किसी और के पास चला जाता है ये गना पुरा से तुम्हारे नहीं आता है सिक्सी होरा चाहिए सिक्सी ऐसा शॉटलो चला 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 शॉटलो गावप okay sir music camera one, two, three, four sir नो हीट, नो हीट, हमको पुब्लीक को टिटीलेट करना है, उनको सुलाना नही है, एंसर, एक्स्त्रा-oordinary shot, सर, एक्स्त्रा-oordinary, बट वन्मोर सर, प्लीस सर, ठीगे, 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 अकाड़क, सिल्क what are you doing? सोचो, सुर्या सर, चंदन, तुम साहब, लिपतो, लिपतो. And सुर्या सर, very good shot sir, but newcomer sir, one more shot sir, please sir! सूरी सर जोर्ज सूरिया का एक दिन एक दिन एकल तो वन लाक अंडर्साइड सप्ली सर मेरा सोलो शॉट लगाव कि यह लड़की इधर किया नाम है तेरा रेश्मा और सिल्क नाम दो दो रखे हुएं काम एक भी नहीं आता यह प्लास्टिक का कवर देख रही हो यह हो या ना हो इससे सिगर्ट को कोई फर्ख नहीं पड़ता ठीक इसी तरह तुम इस फिल्म में हो या ना हो किसी को कोई फर्ख नहीं पड़ेगा पैसे सर अब अगर बारिश आ जाए और यह कावर ना हो तो इस सिगर्ट में आग भी नहीं लगीगी पारिश होने वाली है भाई तुम्हारे वज़े से मैं एक बार जूता खा चुका हूं वापस नहीं खाएगा यू मेर सुरिया सर वेरी अंग्री यू गो कल से वापस नहीं आना यहां क्या तरने आई हो ट्यूनिंग करने आई हूं सर तभी तो बैंड बजेगी न बड़ी जल्दी सुर बदल गए तेरे आपकी पसनल्टी ऐसी है सर बचपन से चाहती हूं आपको आज सामने देखा तो घबर आ गई यह बात तो मैं मान सकता हूं भगवान अगर अजानक सामने आ जाए तो भक्त तो घबराई जाता है सर मुझे एक और चांस देदो न सर क्यों आप ही कि बनके रहूंगी सर आप जो कहोगे करूंगी क्या यह सच है कि आपने पांच सो पांच सो एक पांच सो एक सर उसके साथ काम नहीं करेगा नहीं करेगा यार मैंनेज करते हैं लगता है सुर्या सर चार जो गया है सुर्य कान मर जाएगा लेकिन नहीं लड़की को नहीं छोड़ेगा कट हरीगे पापस गलत कर दिया बीट मिस कर दिया बीट छोड जोसने हीट पकड़ी हैना आग लगा देगी एक्स्ट्राइबरी सार वेरी गुड सार माइड भुलोईंग सार वाइड भुलोईंग सार मेडम टिकेट प्लीज वहां अपने सिट पर जाकर बैठ जाएए क्या फरक पड़ता है वाल तो खाली है बाद में जिग जिग होगी जहां का टिकेट लिया वहीं जाकर बैठ जाएए झाल फिकेट लिस कर दो कर दो कर दो कर दो मैं आए आए मैंगा मैं कर जाउने वाउने कि अचारा हुआ पर एंप एंप शारा हुआ जए इजए जारा हुआए हुआ। कर दो, कर दो, कर दो, कर दो. कि लेकिसे वापस हOOD। माव मुझे आशिरवाद दो, तुम्हारा बेटा फर्स्ट क्लास फर्स्ट आया है। सच! तुमने मेरे दिल के हरत 닮न ना पूरी कर दी काश तुम्हारे पीताज़ी आज जिंदा होते। कुछ खित को आपर युद शूरी सर एक्सलेट शॉर्ट धुए बैर युग वाइ आप बहुत कफुरी गुए आप बहुत आप मद्स कहलें आप दॉर शॉर्टी क्या बात है अज हमारी याद काई पिछले महीने की मैगजीन पिकी नहीं ज्यादा आप जो कवर पे नहीं थे और आज कल अंडर कवर क्या चल रहा है अरे वाँ कल तक तो लली ताप की हिरोईन थी बड़े चर्चे थे दोनों के आज आपने उससे मा बना डाला देखिए जवानी में के लिए होती है वेस्ट करने के लिए नहीं और हिरोईन की जिन्दगी तो इसलाइक एलेक्टिड गवर्मन्ट पाँच साल तक पार्टी उसके पाद सपोर्ट वैसे आजकल वो नहीं लड़की सिल्क आपके पाटी को बहुत सपोर्ट कर रही है हर किसी के जबान पर सिल्की है हाँ हाँ मैंने ही प्रेक दी है उसे बहुत टैलन्टिड लड़की है देखो उपर वाले ने जब इतना कुछ दिया है तो थोड़ा सा बांट लेने में क्या हरज है मैं तो चाहता हूँ कि मुझसे जितनों का भला हो उतना अच्छा वैसे है वो जरा डाउन मा के तुमने सही लिखा उसके बारे में लिखना ही पड़ता है सूर्य सर्फ आदमियों को सादू बनाने के लिए लड़कियों को शैतान बनाना ही पड़ता है सर माडम आई है ठीके जो सी यू लेरा अरे मेरा इंटिव्यू बाद में बात करते हैं अभी सरा काम है मैडम को फिल्टर कॉफी पिलाओ सिल्क आई है क्या आदमी है आदमी थे थेटर में सिर्फ मुझे देखने आये और जैसे ही गाना खतम हुआ सब थेटर छोड़के चले गए बहुत मजा आया इतना खुश होने की जरुवत नहीं है देखो तुमारे बारे में क्या लिखा है नायला ने सबसे बड़ी फिल्म क्रिटिक और गॉसिप क्वीन वो जब लिखती है तो सब बड़े गवर से पड़ते हैं उसका कहना है के सेल्वा ने इस फिल्म को चलाने के लिए कंदगी का सहारा लिया है कंदगी याने तुम देखो मेरे कितनी साफ फोटो आई है अब मेरुखने वाली हूने मुझे और काम दिलाओ ना लेकिन मैं तुमारी और मदद क्यूं करूं क्यूं की आई लव यू कमें अकबर और अनारकली की दोस्ती हो गई क्या आप कर रहे हैं सार राम अब राम यह सिल्क हलो सुरिया सुर मुझे आपसे अपनी अगली फिल्म के बारे में डिसकस करना है और यह फिल्म सिफ आपके उपर होगी इसको चलाने के लिए कोई चालू या घटिया स्टन की ज़रोत नहीं पड़ेगी आपको अब एबरहाम तुम बहुत इची फिल्में बनाते हो सब जानते हैं थैंक यू सर यह सब इडली रसम और रम का कमाल है लेकिन तुम्हारी फिल्में कमर्शली सक्सेस्फुल नहीं होती भई किसी फिल्म फेस्टिवल फेस्टिवल विकी तो गर्मी बढ़ा सकती है वो लेकिन थेटर में तो कुट्था भी मून नहीं मालता Am I right? Right, sir! Spice it up, Abraham, spice it up! डालो, silka एक गाना डालो, दो गाने डालो, whatever you like देखो, successful film वो होती है जिसमें मसाला सही हो, right, Salva? Genius, sir, you're a genius, sir. It's a curse, Salva, it's a curse. Sir, I'm a director, not a pimp. मैं फिल्म राने निकलाऊ, बेच्टे नहीं. और आप लोग इस घटी आरोत के साथ काम कर सकते हो, मैं नहीं. Right. तो, Salva, तुम ही डिरेक्ट कर लो. Okay, sir. Danbai. मुझे इस बात का दुख नहीं था कि उन्होंने मेरी जगा सिल्क को चुना. दुख इस बात का था, उन्होंने ये फैसला इतनी जल्दी कर लिया. तुम्हें मुझसे प्रॉब्लम क्या है? प्रॉब्लम तेरे माबाप से है. उन्हें तुझे पैदाएं नहीं करना चाहिए था. मुझे मेरे माबाप ने जन नहीं दिया. शिल्क को जन दिया उन लोगों ने, जो मुझे चाहते हैं. तुम्हें तेरे चाहने वाले ना? सामने के चार उसमें बैठते हैं. पीछे की 40 रोज मेरी है. मैं थाबित कर दूँगा कि फिल्म में तेरे जिसे लोगों के वज़े से नहीं चलती हैं. फिल्मी सिर्फ तीन चीजों के वज़े से चलती हैं. Entertainment, Entertainment, Entertainment और मैं Entertainment हूँ और जो है न, रेंबो की तरह होती है जितने रंग उतने रूप किसी को लगती है लॉटरी की तरह लग गई तो किसमत खुल जाती है किसी को होती है महबबत की तरह हो गई तो जान अटक जाती है मुझे तो चड़ी जहर की तरह कि अब पानी भी पीताओ न तो आग लग जाती है चटकी जो तुने काटी है जो रिसे काटी है यहां वहां रूठी हो मैं तुझसी रूठी हो मुझे मना लेना ओ जाने जहां चड़ेंगे हम तुझको लड़की तु है बड़ी भुंबाट मैं जबा हो गई आज़ो आज़ो तुने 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 दिलने मारी सिटी देद इन गालाप एक पपी मीठी मीठी ज़ो आज़ो तुने तु दिलने मारी सिटी देद इन गालाप एक पपी मीठी मीठी यहां वन तेरा सावन भारा भीग गया दिल यह मेरा तुने ही बरसात कराए क्या करे यह यहां वन बेचारा प्रवाला तुहेमरी फंजसी लालालाला-चुननना चुननना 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 अब मैं जबा हो गई अजबा हो गई किराके अपना पल्लू बारे माओ कर देती गौंका बेकरा आग लगाए तुने तन में क्या करेगे पलू पेचारा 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 चरेंगे हम तुझको लड़की तु है बड़ी बुम्बा अफो उलला उलला चुना उलला उलला तु हमेजी फंजसी चुनाना उलला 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 तु हमेजी फंजसी चुनाना उलला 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 तु हमेजी फंजसी तापको मेरा इंटर्व्यू लेना है अ मेरे घर पे आच्छाम को हाँ ठीक है मामा अ मनोर्मा मैगजीन से फोन चाहते बाबले को बताना चाहते च्वammenर को Stell okay ते जैसा कोई ये हिरन में अफ्रिकोजिलाय था शुपब सर्ण और इस गॉन इस अन्टीक फॉम बल्गेरिया सर पेट तुड़ा अंदर दूर चलो चलो क्यामरा मच्छो निचूंगा बाद में बच्चो जाओ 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 बच्चो अरे आप तो जल्दी आ गये मैं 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 बाद में आओ क्या अब आ ही गये हो तो इंटर्व्यू कर लो मगर ऐसे कपड़े पहन का नहाना चीटिंग है और सिल्क चीटिंग नहीं करती ये क्या आप सिर्फ मेरी फोटोस खीच रहे हैं घर की नहीं खीचेंगे जब देवी सामने स्वयम प्रकट हो तो तो मंदीर के दर्शन कौन करता है भाई मेडम बटर बनते ही आमूल का बन गया उस गाय का नाम ही नहीं जिसने दूद दिया है मेरी फिल्म से चड़ी वो सिल्क उसने शर्म क्या उतार के फेंक दी सब ने मेरी तरफ देखना ही बन कर दिया सर यह सिल्क है ना यह हेडलाइन बनाने में मास्टर है लेकिन यह ठीक नहीं है सर एक तो लड़की उपर से एक्ट्रेस और उसको उपर से फरंट पेज पर बैड निउस सर उड़ने लगेगी यह हुँँँँँ वड़ने दो पॉपकॉर्ण जितना भी उड़े गिरना तो उसे वापस कड़ाई में ही पड़ता है एकसलेंट सर एकसलेंट क्या वात है क्या वात है क्या ढूण रहे हैं सर ये मनुर्मा हाले मेरे पास भी आया थे इंट्रव्यू के लिए चापा है नहीं सालों तेरा ये भूत कब उत्रेगा नए घर में भी उठा लाई इन सबको अरे सूर्या ने देख लिया तो क्या काएगा उसे तो ये जानकर अच्छा लगेगा कि उसके पहले उसके फोटो से काम चला लेती थी कहा सूर्या कहा तू डर लगता है तेरे जैसे कितनी लड़किया मरती है उस पर और उसके जैसे कितने आदमी मरते है मुझ पर दरना क्या है पूरी दुनिया हमारी कदमों में है उसकी एक दुनिया और भी है वो शादी चुदा है अगर मैं उससे पहले मिली होती तो शायद सूर्या ने मुझ से शादी की होती और उसकी बीवी की जगा मैं होती अगर शायद उसकी जगा मैं होती जब प्यार में इस सब बाते हो न तो पीछे हट जाना अच्छा होता है अम्मा मुझे पता है कि सूर्या पर मेरा कोई हग नहीं पर क्या करूँ प्यार में ब्रेक भी तो नहीं लगता लेकिल वो सब छोड़ अम्मा मेरी बात सुन यहां बैठ कुछ सुनाई दिया क्या ध्यान से सुन कुछ भी तो नहीं यही तो मज़ा है यहां किसी की बात सुनाई नहीं देती कोई शोर नहीं है थोड़ी सी ग्या सिल्क हां कम आन कम आन हां पबलिक शोर मचा दे ऐसा सीन बना दे इसको किड़ा दास टेक कर ले रतनमा मैंने डायलोग बोलें फिल्म में मेरी हालत खराब हो रही है क्यों लोग हसेंगे मुझ पर और यह कीड़ा दास भी ना प्रेमियर रखने की क्या ज़रुरत थी मैं नहीं जाने वाली प्रेमियर में लेकिन क्यों रतनमा मैं डांसर हूँ आक्टिंग का टिंग तक नहीं बचता मेरे अंदर रतनमा मैं वापिस फोन करती हूँ अरे आप सिल्क मेडम आप सिल्क मेडम आप कैसी है मेडम अच्छी हूँ उपरवाला ना मेरे साथ गेम खेल रहा है मुझे लगा हजार तो बहुत होगा पर आप तो आप तो बहुत अमेर लग रहे हो 10 लागती काफी नहीं होंगे पर पता है तुम मेरे लिए लखी हो जब भी आते हो कुछ अच्छा होता है चुमने काशार में मेडम घाड के पास छुटके जारहा हूँ थैंक्स अलौट फ़ॉर्ट किस मेडम आप बहुत अची है मेडम आप बहुत अची है कुछ लोग फिल्म बनाते हैं कि फिल्म दिल को हिट करे कुछ लोग फिल्म बनाते हैं कि दिमाग को हिट करे इन लोगों ने जिस को हिट करना था वहाँ ये फिल्म हिट थी वो लोगों के दिलों मैं गिटार बजा रही थी और मैं सूफी गाने के एक तारे की तरह बज़ रहा था प्रम्हान iki अच्छी लेगी पीस कापश पार अब आपको समझ में आ जाएगा कि फिल्म को बनाने के लिए इक अच्छी डारेक्टर की cable यडांसर के नहीं यह फिल्म चल जाएगी कोई चांस ही नहीं है लेकिन मैं अब भी आपके साथ काम करने के लिए तैयार हूँ क्योंकि आपने मुझे ब्रेक दिया था ना यह लो इसके बाद गाली भी मीठी रखती है एई कीड़ास फाड़ के चला गया चोड़ो उसे उसकी तो दारू भी उसकी जितनी घटिया है लेकिन उसकी बात अगर सच निकली तो कीड़ास हमने फिल्म उसके लिए नहीं बनाई है हमारे तक्तीर का फैसला फ्राइडे करेगा प्राइडे को इसलिए ल्हाए है इन्स्ट्री उसक्टी नू लोग्ष्टी रखशे का थी इसल्वा गनेच्छ एंद भी आयला कर दो स्टिल के सामने भी बहुत अच्छी एक्टे कर लेते हूं सर जरह चिपक के सर ठीक है अंदर चलते हैं एक्शन तो सारा अंदर ही है हेलो कंट्रोल यॉर्सेल्फ सिल्क यहां सब जानते हैं मुझे मेरी बीवी को पता चल गया तो वोंट बी कोड़ अब जाके रेस केलो किसी अच्छे घोड़े पर पैसे लगाओ मैंने तो तुम पर पैसे लगाए हैं हरा मत देना हां शाम को मिलते हैं देखें सिल्क यहां क्या कर रही है कैसे कैसे लोग आने लगे हैं यहां पर इनकी फिल्में देखना तो दूर पोस्टर्स तक नहीं देख सकते अरे आप आप यहां रिस कोस में क्यूं मैं क्यूं नहीं आ सकती यहां मैं भी स्टार हूं तुम्हें क्या लगता कि जो सूट बूट पेंते और शूशा अंग्रेजी बोलते बस वहीं आ सकते हैं आप सिल्क हो ना हां हूं क्या करेगा फैन हो मैं आपका मुझे लगा था, यहां मुझे कोई नहीं पहचानता होगा दस बीस घोडों, और शायद कुछ गधों को छोड़ कर, ऐसा कोई नहीं जो आपको नहीं जानता थैंक यू पारसा, इन नंबर एक मिनुट, एक मिनुट सुनो, मुझे शर्ट लगानी है कि नौ नंबर जीतेगा, कैसे लगाते हैं? सिल्क माडम, यह घोड़े पे पैसा मत लगाईए, यह घोड़ा कभी नहीं जितता, इस पे कोई पैसा लगाता ही नहीं किसी को पता था कि इंडिया वेस्ट इंडीज को हरा कर वर्ल्ड काप जीतेगी, जीती न, कोई पैसे नहीं लगाएगा तो जीतेगा क्यूं? घोड़ा है, गधा नहीं, यह लो पैसे जीतेगा रमाकान सर, आखिर आपके घोड़े पे पैसा लग ही गया मेरे लिए तो आज तक यह नहीं जीता, भगवान करे सिल्क के लिए जीत जाए मेरे लिए जीता, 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 ज लखे पोल सक दाे स्ग उबारी नाँतमुछ निसोरे। कर दे दे कर दोरे कर दिसना करदा दे को अ SCरवाivamente भाइस तंको झाल कर क Medium मुझा से ओॉका सबबसा है इस कर भाःस नाँत पिर दुछा है कर दे रहगा है कि रात को बारा बजे कि और दिन में छे बच जाते हैं कंट्रोल करना पड़ता कि अगर कोई देख लेता तुम्हारा कुछ नहीं बचता कोन सा गोड़ा केड़ा जीतने वाला जीतने वाला गोड़ा तुम्हें आ हूं रादिका बलडी हेल अंधर जो अंधर ज़। रेस्ट रेस्ट तुमारा रहा हूं रहा हूं विल्यू विल्यू सूर याँ पोड़ी दो यहाँ जस्ट कमेंग जस्ट कमेंग क्या रहे थे तुम? तुम कब आए कब आए मतलब अभी आ गई ना? पार्टी बड़ी बोरिंग चल रही थी यहीं सर में दर्वा सोजा जाके देट सरु सीधी तो वो खुद नहीं थी फिर उसकी जिन्दगी सीधी कैसी चल सकती थी कितनों के दिल तोड़े उसके दिल की बारी आज थी घलत कहते हैं लोग की सिर्फ दिल टूपता है बॉडी का हर पार्ट मातम अनाता है गला सूप जाता है और गाल कीले रख आखें भरी रहती हैं और दिल खाली मुझे सिल्की इसहार की न्यूज बहुत देर से मली वरना सेलेब्रेशन तो बनती थी सुनिए आप ठीक है ना मैं ठीक क्यों नहीं होंगी टैक्सी मंगवाँ तुम्हारे पास गाड़ी नहीं है क्या आप मेरे साथ चलेंगी सुनिए एक मिर्ट प्लीज डरो मत कर लो क्या तुम पहले आदमी नहीं हो जो यह सोच रहो कि ग्यर डालते वक किसी तरह हाथ लग जाए धर उधर मैं मैं ऐसा कुछ भी नहीं सोच रहा था सूर्यकांथ के यहां काम करते हो भाई हूँ सूर्यकांथ रमाकांथ भाई भाई तुमने उसकी बीवी को अंदर जाते हुए देखा हाँ तब ही आइडिया लगा लिया हुगा कि पर्मनेंट वाली अंदर गई तो अब मैं बाहर निकलूंगी आप हमेशा उल्टा की सोचती हैं क्यूंकि यह दुनिया सीधे लोगों की नहीं है करते क्या हो राइटर हूँ लिखता हूँ आखरी फिल्म कौन सी थी अभी पहली मिली नहीं मिलेगे भी नहीं क्यों? क्यूंकि तुम्हारे हिसाब से तुम्हारे घर में सिर्फ एक ही हीरो है और वो है सूर्यकांत आपके हिसाब से वो कौन है? हीरो? या विलिन? मैंने हिसाब लगाना और रखना छोड़ दिया है और वैसे भी हीरो हूँ या विलिन हर कहानी की वहम मैं हूँ मुझे घर जाना है ले जाओगे हाँ कि लाओगे ले जाओगे कि लोगे लाओगे वो खिर्की देख रहे हो मैं अपनी शादी की एक रात पहले उसी खिर्की से भागाई थी तुम अंदर नहीं जाओगी अंपो अओग्मक के टू 토उ Спक झाल एक को अंदरे हुए प्स रे रहे हो ऑन अंदर्की उसे भागा मैं हुग्म — हुग dabuk थुम्म प्रेकार्ण मुथा भी अदिन मुझा तू करे जो एक जा ती सुरी कान अबखे स्थूरेकान! उस आदमी को अवार्ड देना चाहता हूँ जिसने सिल्क को अवार्ड देने का सोचा यह तो घटिया है इसे अवार्ड देने वाले उससे भी ज़्यादा घटिया है लेकिन भाई साब आप है कौन? एबरायम, डारेक्टर बहुत दिनों बात दिखाई दी थोड़ी समझ आ गई है, कहां देखू, कहां नहीं बड़ी जिल्दी पर निकल आएं तुमारे तुमारी जैसी बहुत सी आई और चली गई मैं जाने के लिए नहीं आई हूँ देखो मैं उपर हूँ और सब नीचे तुमें क्या लगता है, जो नीचे हैं वो तुमें बहुत प्यार करते हैं वो हस रहे हैं तुम पर वो सब जानते हैं तुम हम में से नहीं हो तुम हमारी रातों का वो राज हो जिसे दिन में कोई नहीं खुलता है यू आर डिर्टी सीक्रिट हरे थैंक यू तो बोलती जाओ समझ में नहीं आरा कहां से शुरू करूं शुरू से शुरू करूंगी तो मा बुरा मान जाएगी आज की बात की तो आप लोग बुरा मान जाओगी क्यूंकि आज मैं रुखने वाली हूँ नहीं सबकी दाएं तरफ की आँख फड़क रही है और बाएं तरफ से दिल की मैं क्या बोलने वाली हूँ आप लोग भी सोच रहे होंगे कि कहां इस चीटी को पहट पे चड़ा दिया कुछ लोगों का नाम उनके काम से होता है मेरा बदनाम होकर हुआ है वालगर घटिया डर्टी क्या क्या बोला मेरे बारे में अपनी फिल्म को टेक आफ करवाने के लिए मुझे बॉडिंग पास की तरह यूस किया फिर भी वालगर मैं हूँ दांस करवाया आपने मगर ना किसी ने मेरी मेहनत देखी न लगन सब कुछ और ही देख रहे थे और घटिया मैं हूँ फैमली के साथ मेरी फिल्म्स देख नहीं सकते पर छुप-छुप के देखकर धड़ाके सिर्थ दे जा रहे हैं पर दरो मत मैं जा रही हूँ क्यूंकि मेरे अलावा सब शरीफ है यहां वैसे आप लोग उनके शराफत का भी जवाब नहीं पर फिल्म्स बनाते भी हैं बेचते भी हैं देखते भी हैं दिखाते भी हैं अवाड भी देते हैं पर अपनाने से डरते हैं ना आप बदलोगे ना मैं आप इसी तरह अपने शराफत का चूला पेहने रहे और मैक उतारती जाओंगी मैं अपने पिक्चर्स बनाती जाओंगी और लोगों को अपने पिक्चर्स दिखाती जाओंगी कौन हो तुम? नायला ओ, तो वो तुम ही हो जो मेरे बारे में बुरा बुरा लिखती हो बुरा तो तब होगा, जब मैं तुम्हारे बारे में लिखना बन कर दूँगी मतलब? मतलब यह है के आज जो तुम कर रही हो ना, वो बगावत है सालों बाद लोग उसे आजादी कहेंगे मैं समझी नहीं बस ऐसी ही रेना, आंधी की तरह ज्यादा सोचना मत ज्यादा सोचोगी तो हवा हो जाओगी मैं सिल्क हूँ सिल्क कोई फिल्म नहीं जो इंटर्विल के बाद बदल जाओँ वो दिखो, सुरिया की बीवी इधर ही आ रही है आखे राज, आपसे मुलाकात होई गई, बहुत सुना है आपके बारे में जितना आपने सुना है, मैं उससे कुछ ज्यादा आई हूँ वैसे तो मुझे पर्दे से ज्यादा परस्तली अच्छी लगी मैंने जितना सुना है, आप भी उससे कम नहीं हूँ इनसान जब अकेला होता है, तो आखे कम छपकता है उसकी आखे उसे ढूंडती हैं, जो से थोड़ा भी अपना लगता है अरे ओ, राइटर साब, सिर्फ अपने भाई से ही चिपके रहोगे या हम से भी मिलोगे ऐसे देख रहे हो जैसे जानते ही नहीं क्या चाहिए, बोली ना यह तुम्हारे मेरे बीच की बात है एक्चुली सूर्या के साथ बात नहीं बने अब सब कुछ तुम्हारे हाथ में है मिल्ना, यही पे अब जो भी करेंगी ना, दीरे दीरे करना अब दीरे से फर्स्ट केर में डालो दीरे से दीरे दीरे आराम से, आराम से जब गाड़ी खरीदी है तो ड्राइवर भी रख लेती घोड़े की रेस जीतकर गाड़ी खरी दिया समझ भी नहीं आ रहा कि गाड़ी चलाने के लिए ड्राइवर रखूँ या जॉकी अब चानती हैं वो घोड़ा मेरा था साच फिर तो तुम मेरे लिए लाकी हो मैं देख रहा था रेस के पहले तुमने घोड़े के कान में कुछ बोला था क्या बोला था मूँ लड़का के खड़ा था मैंने का आज तक किसी ने मेरे पैरों की तरफ नहीं देखा उपर देख और छोड़ दे सबको पीछे छोड़ दिया तुम्हारी बातों में इतना हॉस पावर है न कि आदमी के दिमाग खराब हो जाते हैं और गोड़ों का चलना शुरू तुम बताओ तुम्हारी लगाम किसके हाथों में है मतलब? खुल के समझाओंगी तो शर्मा जाओगे गर्ल्फ्रेंड वर्फ्रेंड है क्या कोई? नहीं क्यों? गर्ल्फ्रेंड पहले पहले मलाई जैसी लगती है फिर देरे देरे कॉलेस्टरॉल जैसा फेल देती है और फाइनली सीधे हार्ट अटाग अब मैं भी देखती हूँ कि ये बाल ब्रह्मचारी कन्या कोहारी से कब तक बच्चता फिरता है? कि ये बाल जैसा फिरता है तुमसे मिलना भी ना कोई खत्रे को पार करने से कम नहीं है बैठो कभी भी 440 वोट का चटका लग सकता है तुम्हे क्या लगा था कि मैं छोटी सी बैटरी हूँ मैं ट्रांसफॉर्मर हूँ ट्रांसफॉर्मर तुम्हे यह मेरी कोई आपती जनक हालत तो नहीं करने वाली ना? क्यों? हवा निकल गई? थोड़ी सी बचा के रखो मेरा जनम दना तुम्हारा, तो फिर एक कृम की रिए? अपनी पुरानी जिंदगी को फूकर मारो और नहीं जिनदगी को बोलो हैपी बर्थदेः क्या कर रहे हो? क्या कर रहे हो? बड़े बड़ों ने तो अना मूह काला कर्मा जाए है तुम्हारा तहु पिर भी साफेत की आहें यूरगे सि हाफ़ी बर्थ डे हें गाएजेश स्टॉप प्रेस नव सिल्क में में कोई नै निवह और enjoyed अरे ऐसी निवहान आम को हिलाके लग देगी जल्दी बताओ, नाइला, अब क्या कर दिया सिल्क ने? मैंने अभी सूचा नहीं. क्या नहीं सूचा? यही कि मैं सिल्क को क्या खिताब दू? बाजारी या बिचारी? वैप? और जेस्ट विक्टम? फोटो केसी आई है? मैं काट के रख लूँगी. और हमारे बारे में जो गंदा चपा है वो? मुझे नहीं पता उन लोगों नहीं क्या लिखा है. मैं परवा भी नहीं करती. ना कभी की. सिर्फ फोटो काट लेती हूँ, वो भी अगर अच्छी हुई तो. अख़बार की उमर भले ही एक दिन की हो सिल्क. उसकी ख़बरे अर्से तक जिन्दा रहती हैं. और ये लोग तो कभी भी तुमारे बारे में अच्छा नहीं चापते. आज लिखाए तुम द्रॉप दी हो. अपने खुद के बनाय हुए रूल्स कभी नहीं तोड़ने चाहिए. परवा नहीं करती थी जब तक. परिंदे सी उड़ती थी. जरासी परेशान हुई और पर कट गे. अपने जर्टी में बीजी है. और उन्हें ने कहा है कि वो किसी से नहीं मेर सकती. और किसी को अंदर आना भी अलाओड नहीं है. तुमने बताए कि सिल्क आई है? हां मैं मैं आपको जानता हूँ. मैंने कहा है उनसे. किस चीज की पार्टी है? मैं नेला मैं को बेस्ट जर्नरलिस्ट कावार्ड मिला है. उसकी पार्टी है. बहुत बड़े बड़े लोग आयोए है. थैंक्यू. उनसे को बड़े लोगार्टी है. कुमार? जी मैम पोलीस को फोन दगा जी लगता है सब को पता चल गया है मैं आ रहा है पर सब का मुझ तो उस तरफ है ओन पर जाओ ओन पर जाओ यह यह भीर नहीं अटने वाली है पर जाओ मैं यहां बेवको कुमी तरहां भीर में नहीं बड़ सकते है गारी कुमार मैं जाके देखता हूँ क्या हो रहा मैं हम कर बाओ मैं हमुग मैं है मैं हाँ ये क्या कर रही हूँ नाइला की पाटी खराब कर रही हूँ तुम्हारा जवाब नहीं है सिर्ट एक पाटी खराब क्यों करें जब दो दो कर सकते हैं चलो गाड़ी निकाला इस इस इस्ट्री में स्टाच तो बहुत है सिल्क लेकिन हीरो सिर्फ तो मज़ा आगया सिल्क तुमने जो उसकी प्राइवेट पाटी की पब्लिक ली बजाई है ना अब तो नाइला जिंदी के पर अपनी बर्दे पाटी तक नहीं बनाएगी सिल्क एक बार ठान ले ना तो ठपा लगा देती है सूर्या को देखा उनका मूँ तो मैनोल की तरह खुल गया था पर तुम्हें बुरा नहीं लगा ना कि मैंने तुम्हें सब के सामने किस किया बस दिल में आया और कर दिया दिल भले ही लेफ्ट में होता है लेकिन उसके फैसले हमेशा राइट होते हैं अरे वार राइटर साब आप तो तुम सोजा अब कल सुबह मुझे विजयन को कहानी सनानी है और तुम्हारी भी तो शूटिंग है ना अभी तो दो लोग उंको जला कर आये हैं और तुम बुझाने की बात कर रहे हो अब और रुका तो यहां आग लग जाएगी तो लगने दो ओलला ओलला तू है मेरी फैंटेसी बॉर्डर पे खड़े रहके गाना नहीं गाते टिश्के आओ टिश्के आओ कोली पिस्टल से बाहर और विलेल की आत्मा शरीर से बाहर और फिर फिल्म दी एंड ओर्डिंस थेटर से बाहर यह क्या सादे एंड है कोई action sequence होई नहीं मेरा अरे तलवारें टकरानी चाहिए पहले कमीज फटे फिर बदन कटे खुन निकले तब आएगा मजा देंका तलवारें डालो climax में तलवारें सर हीरो तो पुलिस वाला है उसके पास तलवार कहां से आएगी he has a point point है पुष्टे नहीं हो सकती है बाप दादा के जबाने की लेकिन सर हीरो तो अनाथ है बोरिंग बोरिंग हीरो अनाथ होता था 60s में, 70s में we are in 80s नाओ उसे एक फैमिली दो एक बेहन दो उसे इज़त दो और फिर अनाथ है तब आएगा मजा क्लाइमाक्स का क्यों विजयन? अरे सर एसा कैसे सोच लेते हैं आप यॉर जीनियस सर यॉर जीनियस it's a curse विजयन it's a curse क्यो रहमा क्या लगता है तुम्हे एक वर्ड में बोलू सूपरेट सर तहल का मत जाएगा तहल का सिल्क आदमी और घोडे में फर्क ही नहीं समझी घोड़ा फॉर्म में आ जाए तो रेस चीच सकता है आदमी फॉर्म में आ जाए तो वो टाइम की तरह भागता है फिर वो ना रुकता है ना वापस आता है पहले याद भी करती थी तुम मिलने चले आते थे और आप मिलने से पहले दू बार सूचते हो कटेट हस क्यों रहो मजाग चल रहा क्या है यहां मजाग तो आप कर रही है मैडम यह सीन तो हम कल कर चुके यह ना ए सिगरिट लाओ सिल क्या है क्या क्या चल क्या रहा है एक टाइम था जब तुम सीन करती थी तो कट बोलने का मन नहीं करता था लेकिन अब लगता है कि तुम्हारा काम में मन ही नहीं है कैसे मन लगेगा? कुछ नया करने को है क्या? रोज रोज वही सीन, वही डालोग, वही कहानी तुझे लेके एक ही किस्म की धार में एक फिल्म बनाई जा सकती है और वो बना रहा हूं मुझे मालूम है कि आज ये भोपू इतना क्यू बज रहा है फो नहीं लड़की शकीला को जो ले लिया है पर वेंकट सर, हर कोई सिल्क नहीं बन सकती बनाना भी नहीं है दूसरी सिल्क, रोज नहीं आना ठक कभी सूरिया के नाम पे पंगा, कभी उसके भाई के नाम पे तमाशा कभी तेरी शराब ऐसा है तो पैक अब अब अपनी फिल्म, अपनी उश्यकीला को लेकर पूरी कर लेना रुक ज़ो सिल्क, देख ऐसी गलती मत कर जो लोग काम को लात मार के जाते हैं न सारी जंदगी हाथ फेला के काम मांगते हैं फिर भी उन्हें काम नहीं मिलता मैं सिल्क हूँ सिल्क, स्टार हूँ, भूलना मत स्टार जब खत्म होने लगते हैं न तो अंदेरे में खो जाते हैं और खालीपन का अंदेरा जब खाने लगता है ना, तो सबसे पहले स्टार की चमक को खा जाता है हलो, रामा कान्थ है? मेडम, वो पूजा में बिजी है पूजा? किस चीज की पूजा? मेडम, वो उनकी नई फिल्म की पूजा है रामा कान को फोन दो, उनको बोलो कि सिल्का फोन है सॉरी मेडम, मैं उनको अट बिस्टब नहीं कर सता भद्रम करने विश्रुनया मदेवा, भद्रम पश्ये माग हलो, हलो, रामा कान को फोन दो पर मेडम, पूछा भी पूजा है उनको बोलो सिल्क का फोन है सर, सिल्क मेडम का फोन आपको पूछ नहीं है उनको बोलो मैं बाद में फोन करता हूँ, ठीक है सर, बहुत अच्छा लग रहा है एक भाई लिखेगा और दूसरा भाई एक्टिंग करेगा कमाल का दिन है आज तो और शिल्क नाचेगी नमस्ते, नमस्ते आपर प्राइम पहुंच के विजन हाजी सर सिल्क इस फिल्म में काम नहीं करेगी उसके पास जो कुछ था पब्लिक सब देख चुकी है सर जैसा आप कहें लेकिन सर पब्लिक को मसाला तो चाहिए होता है हम ट्रेंड बदल देंगे सिल्क जो करती थी वो हम हिरोईन से करवाएंगे वो तो ठीक है सर लेकिन सर हिरोईन की इमेज का पब्लिक सामान देखती है दुकान नहीं और वैसे भी जब शराफत के कपड़े उतरते हैं तो सबसे ज़्यादा मज़ा शरीफों को ही आता है सही का सही का सर आपने यो रहा मकान तुम्हें क्या लगता है सर सिल्क मेडम का फोन है सिल्क बड़ी लंबी उमर है तुमारी अभी तुमारी ही बात चल रही थी मैं विजयन और सूर्या के साथ हूँ वो तुम्हें अगली फिल्म में नहीं लेना चाते और मुझे भी लगता है कि उनका डिसिजन ठीक है तुम्हें फिल्म नहीं करोगी हाँ बिल्कुल फिल्म के महूरत वाले दिन मैं तुम्हें अपने अम्मा और अप्बा से मिलवाना चाहता हूँ हेलो सिल्क में मेरा नाम मुथ्धू है मैं छोटी मुटी फिल्म में बनाता हूँ मैं आपके साथ काम करना चाहता हूँ और ये मेरा कार्ड घर पे भिजवा दीजिएगा जी थेंक्यू थेंक्यू बरी मट एक्स्क्यूस मी ग्रेट वैसे ये सेब बड़ा खुबसूरत है मैं हिट्टू यूनो मुझे ऐसे जोक्स बिलकुल पसंद नहीं है रमाकान जरा इदर आना वन सेक्ड सुथ मैरम मैं आपकी बहुत बड़ी फैन हूँ थैंक्यू मेरा नाम शकीला है तो तुम शकीला हो आपने मेरे बारे में सुना है पर कुछ गलत सुना है क्यूं? क्या हुआ? घर में आएना है जाके तोड़ दो जूट कहता है कि तुम सिल्क बन सकती हो आप गलत हो मुझे में भी कुछ बात है मैं भी बहुत कुछ कर सकती हूँ अच्छा तो फिर चलो अच्छा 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 हरी मून की रात होती है मैं वही रात हूँ उस रात में जो बात होती है मैं वही बात हूँ होशुडा दे जो दिल पर काम मैं वही शराब हूँ कामदेव का सूत्र परा है मैं वही किताब हूँ मैं वही शराब हूँ मैं जो शराब vessels बात है में जो पजदी हूँ कर ले मेरे gentleman शराबी जरा किसकी सि जड़ती हूँ उच्की सि भसती हूँ बात मेरे मोर मेरे gentleman शराबी जरा भूल जाएं हम जो खुद को ऐसी मैं तू पिला दे जरा हर जलवाग मेरा का दिल मैं होटों से डस्ती हूँ छुरी से चुपती हूँ, गोली सी लगती हूँ, जहर सी चड़ती हूँ हर तन पे सचता है जो मैं ऐसा सोना हूँ चला के चोना, चले पुझा के चोना बुझे मैं ऐसा शोला हूँ, ही चला काला है मैना है, डला है बला है, चीना वो जिसमें मैं नहूँ इंसान का जब वक्त अच्छा होता है, तब लोगों को उसके फटे कपड़े भी स्टाइलिश लगते हैं जब टेस बतलता है, तब वही लोग उसके कपड़े भाड़ने लगते हैं जाने दो से, तुमारे लायक नहीं है वो ये क्या क्या सिल्क, मैंने तो कहा था सोचना मत, तुमने इतनी जल्दी हार मार ली उल्डालो जो भी चल रहा अंदर सिर्फ एक रात खुद पर काबो नहीं रख सकती थी ना? क्या हो जाता एक रात में? तुम्हारे घरवाले सोचते कि मैं अच्छी लड़की हूँ अब क्या सोच रहे होंगे तुम्हारे घरवाले? यही कि तुम्हें गंदी और घटिया लड़की हूँ हाँ तो तुम्हें ऐसी ही लड़की से प्यार किया है मैं आक्टिंग परदे पर करती हूँ असलियत में नहीं मतलब तुम पूरी जिंदगी ऐसी ही रहोगी? गंदी? घटिया? जिस बज़े से मैं सिल्ख बनी हूँ, वो बज़े कैसे छोड़ दूँ? सूरिया ठीक ही कहता था, तुम जैसी लड़कियां घर पर ले जाने के लायक ही नहीं है सिल्ख का फंदा दोनों भाईयूं के लिए तयार हो चुका है आज सिल्ख को गंदा और घटिया बोलते हो, देखो कैसे लटकाती हो पारी-पारी सुर्ण का वारी झाल झाल गाल परॉð कोंए fig कोंए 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 कर दोगेद को काWow दिल तोड़ने पे अगर फासी होती तो ये दुनिया कब की लटक चुकी होती प्यार और महबत हमेशा साथ नहीं देते ये तो दुश्मनी ही है जो दूर तक जाती है इसलिए ना सिल्ख हार मान सकती थी ना मैं बहुत बड़ा रिस्क लेने की बात कर रही है तू सोच ले जब उपर वाले ने जिन्दी ये एक दी है तो दो बार क्या सोचना सोच ले जितना कमाया है सब गवा सकती है जब कमाया था तब कहां सोचा था मिलेगा कमाने के लिए बहुत सारी फिल्में चाहिए गमाने के लिए एक ही काफी है तेरी मेनत का पैसा है इसलिए बोल रहा हूँ तुझे बढ़ते हुए देखा है गिरते हुए नहीं देख सकता सिल्क को अपने कीडादास पर पूरा भरूसा है मुझे तेरा ये ट्रिपल रोल वाला आइडिया बहुत पसंदा आया एक मात दो बेटियां अब राम याद है क्यों क्या हुआ मर गया क्या नहीं जिन्दा है वो भी ऐसी ही ट्रिपल रोल वाली एक फिल्म बना रहा है खुद को हीरो लिकर रमा कांद लिख रहा है कीड़ दास पता इस सिल्क सबसे महंगा क्यों है क्योंकि उसकी किस्मत में चमक न लिखा है बनाने दो उसे भी हम भी देख लेंगे और पब्लिक भी नफरत करने का वक्त खतम हो गया था अब सिल्क को मिटाने का वक्त था मेरा धासू आइडिया कॉपी करके मुझसे ही कॉंपेटिशन बुच्छ लगा दूगा मुझसे ही कर सकति अभी प्रूप्राइब रच्छ जया है कर दो कर दो कर दो कर दो है का वो मुझसे पंगा लेकर खुद अपनी कबर खोती देख जाए एक बार डालता हूं उस पर मिट्टी तुम बीच पर आई और समंदर लो टाइट पर आ गया जब यह लहरे फिर से उठेंगी न तो सबसे पहले तुम ही डूबोगे मैंने तो तूफा की लहरों में स्विमिंग किये पिछले तो आज तक सवाइफ कर रहा हूं लेकिन तुम तुम तो वापस उसी रोड पर आगए जासे स्टार्ट किया था तुम भी तो आगए मेरे पास मेरे बिना रह नहीं सकते न सबसे बड़े फैन हो मैं तुमारी हार की खुशी मनाने आयो क्यों अपनी जीत की खुशी मनाने वाला कोई मिला नी मैं तुमसे कहा था ना कि तुम मुझे जीत नहीं सकती है पर लड़ने में तो मजा आया सिल्क बनी ही है मजा देने के लिए चाहने वालों को भी और लड़ने वालों को भी और तुम तु स्पेशल हो यह बात तु पेपरों में भी आ चुकी है पर एक बात तुम्हारे जबान पर अब तक नहीं आई कि तुम मुझे चाहते बहुत हो फ्लॉप अक्ट्रिस हीरो के स्टाइल में डायलॉग बोल के निकल गई मैं चाहता हूं उसे मैं मुर्ली मुर्ली आया सर एक लाज कॉफी लेकर आए और सर उन दो लेडिस को बियर और टेकिला सक्सेस के बाद एनरजी आई जाती है मुर्ली दो दो लड़कियां जी ऐसी कोई बात नहीं है एक कल आप लेकर आए थे और दूसरी कैमरा लेकर आकर बाहर कैमरा वाली को बिठा और पैक अप कर दे जा रही हूं मैं नहीं और तुम्हें मेरे साथ नहीं उस सिल्क के साथ होना चाहिए था पूरी रात तुम मुझे छोड़कर उस घटिया औरत का नाम ले रहे थे और सॉरी बीबी अच्छा एक बात बताओ जब में उसका नाम ले रहा था तो गुस्ते से ले रहा था या प्यार से वाट नहीं प्रोब्लम इस की आए एएट अर वो सोचती है कि मैं उसे चाहता हूं मैं जानना चाहता हूं कि मेरी अंदर की फिलिंग का कहती है यूर मैड यूर एप्सलुटली मैड बाई इल कॉल यू या शॉर तुमे तुमे तु मेरे नाम तक नहीं पता फिर भी तुमेरे कि मेरे साथ कौन सी शेक्सपेरें ट्राजडीय हो कहीं सिलक तुमसे लड़ते लड़ते तुम्हारे लड़ने लग गया मैं तुम्हारी गर्फरंद तो तुम्हें भग गालियां देती हुई गई है यह तो बच्ची थी पिछले हफ्ते वाली तुम्हेरा सर तोड़के गई थी तब तुम कुछ नहीं थे अब हो अगले हफ्ते फिर कुछ नहीं रहूंगा मैं कोई फिल्म नहीं हूं जो हर अफ्ते मुझे तो लगा था कि मैं अकेला एंटीक पीस हूं है बाइटो वे कॉंग्रेट्स तुम्हें सिल्क को हरा दिया है मेरी सक्सेस का कोई क्रेट नहीं है सिल्क फेल हो गई उसके लिए कंग्रेट्स कर रहे हो एब्रहेम तुम किसकी तरफ हो हमारी तरफ हो या फिर सिल्की त और अगर आपको इसके बारे में बात करनी है न तो ये इंडिव्यू खतम मुझे नहीं पता था कि सिल्क टॉपिक इतना सेंसिटिव है अचा ये बता अचानक तुमारी फिल्म में इतना डास्टिक चेंज केसे आ गया क्या है ना कि एक दिन में अपनी खुद की फिम देख इंडिनमेंट, एंडिनमेंट, एंडिनमेंट कॉस्टिम वालों को बोलो के मुझे दूसरे ओप्शन्स लाके दिखाए सिल्क किसी खास काम से आई हो नशा करने आई हूँ सर फिल्मों में काम करना मेरा सबसे बड़ा नशा है सिल्क तुम तो जानती हूँ मैं ही क्या कोई भी तुम्हें काम नहीं देगा हाँ अगर कुछ पैसे चाहिए हो तो बोलो पांच रुपे है हाँ पांच रुपे शुरू शुरू में मुझसे किसी ने का था कि मुझे फिल्मों में कोई काम नहीं देगा पांच रुपे देकर भगा दिया था आप ही पांच रुपे दे दो सर शायद वही टाइम वापस आ जाए मैं वो डॉगी बन गया था जो सिल्क को काटने के बाद खुद पागल हो गया था मैंने कभी किसी को इतना क्लोस फ्रेंड नहीं बनाया जितनी क्लोस वो दुश्मनी की वज़े से आ गई थी क्यों गया था मैं उसके पीछे कंपनी चाहिए थी दोस्त नहीं मिला तो दुश्मनी सही ऐसे मत देखो लगता है मैर नेटन मुर्गी को तंदूर देख रहा है कम से कम अपनी काहवत में तो खुद को रिस्पेक्ट देना सीखो तुम यहां क्या करने आये हो तोस्त नहीं तो दुश्मन ही सही हां तुम्हारी जो इतनी बजाई है देखने आया था कि सिल्क पे कितनी सिल्वटे पड़ी है कॉफी पीलो पैसे मैं दे दूँगा दो सिल्क कॉफी लाना यहां मेरे नाम की कॉफी फेमस है पीलो हैंग ओवर के लिए बेस्ट है हम युल बॉन इंहल और तुम तुम तो उसे भी बॉनफायर समझ के हाथ सेखने आ जाओगे हाँ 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 दिल और दिमाग आपस में जगडा कर रहे थे शायद मैं बहुत ज्यादा टाइट था कि सिल्क अच्छी लगने लगी दिमाग ने बोला पागल मत बन संभल जा हर आदमी के लिए एक औरत बनी है उससे बच गय तो लाइफ बच जाएगी फरना गय है हर आइंगल से देखा डिफर्ट पोजर में देखा उल्टाओ गया पर सेम रिजाल्ट तो मुझे अच्छी लगी नहीं सकती जा कर चेक अप करवाओ पर में शुराब है मेरे मा थे पर सी लिखाय क्या कि दारू भी पिलाओं इंसल्ट भी करवाओं इंसल्ट ना करो इसलिए चाहिए मुझे लगता है तुम उन लड़कियों में सहो जो पीने के बाद अच्छी लगती है यह वाली सबसे वेकार है इसका मतलब यह वाली तुम्हारे दिल पे लगी बाक्टब का कलर डल है और बबल्स थोड़े और होने चीज़ है मजा नहीं है बापस कर दो मैं यह रख रहा हूं यह वाली पच्चे भी तुमसे जादा कपड़े पहनते हैं अगर जंदीगी तुम्हें बड़ा पे तक छेल सकी तो तुम्हें अपनी मा चैसी लगोगी यह मेरी मा नहीं है मैं नायला मेरी मा का इंटरव्यू लेना चाहती थी और तुम तो नायला को जानते हो एक बार पीछे पढ़ जाए तो बस नायला को माना करना मुश्किल था और अपनी मा बनना असान बालों में पाउडर लगा लिया फिकी सी साड़ी पहन दी और दे दी इंटरव्यू तुमने आज ते कोई साही काम किया है हाँ मा के बास क्यों नहीं लिखेगी इसको मा ने मुँपे दर्वाजा बंद कर दिया था वो लोग मेरे लिए क्या एंटरव्यू देंगे जो मुझे पैदा करके शर्मिंदा है अगर तुम पैदा ही नहीं होती तो लोगों को किसा बदा चलता कि औरत तुम्हारी जैसे भी हो सकती है तारीफ में गाली दे रहे हो या गाली में तारीफ कर रहे हो तारीफ तो तुम्हारी करने ही सकता हूं मैं और आजकल तुम्हें गाली देने का मन नहीं कर रहा है संभल कर एब राम साथ लगता है आप मुझे पसंद करने लगें मैंने कहा था ना तुम उन नड़कियों में से हो जो पीने के बाद अच्छी लगती है आज तक तुम्हें किसी से प्यार हुआ है प्यार जो पर ले जाए हाँ प्यार जो नीन दुड़ा दे नहीं कितने लोगों ने तुम्हें टाच किया है टाच तो बहुतों ने किया है पर जुआ किसी ने नहीं यही होता है लड़का लड़की मिलते हैं पास आते हैं किस करते हैं और कानी खतम अधर बदनाम हो उन सब चीज़ों के लिए पार करिये कानी इस तरह गतमोगे ना तो तो को ना होगा किसना मुदक में एक सब्सक्राइबंप्ल बोच दो मेरे दिल को तुझा से जुदा कर दे यूं बस तू मुझे को फना कर दे मेरा हाल तू मेरी चाल तू बस कर दे आशिका ना तेरे वास्ते मेरा इश्क सूफियाना मेरा इश्क सूफियाना मेरा इश्क सूफियाना तेरे वास्ते मेरा इश्क सूफियाना मेरा इश्क सूफियाना मेरा इश्क सूफियाना रब की कवाली है इश्क कुई दिल की दिलानी है इश्क कुई महची सी प्याली है इश्क कुई सुबह मिलानी है सोचू तुझे तो है सुभा सोचू तुझे तो शाम है हो मंजिलों पे अब तो मेरी एक ही तेरा नाम है तेरे आग में ही जलके कोईले से हीरा बनके खाबों से आगे चलके है तुझे बताना तेरे बात ते मेरा इश्क सूफियाना मेरा इश्क सूफियाना मेरा तेरे बात ते मेरा इश्क सूफियाना मेरा इश्क सूफियाना मेरा इश्क सूफियाना साथ साथ चलते चलते हाथ छूट जाएंगे ऐसी राहों में मिलो ना बाते बाते करते करते रात कट जाएगी ऐसी रातों में मिलो ना क्या हम है क्या रब है जहां तू है वही सब है तेरे लब मिले मेरे लब खिले अब दूर क्या है जाना तेरे बास ते मेरा इश्क सूफियाना मेरा इश्क सूफियाना शराब उतर गई नशा उतर गया तुम फिर भी अच्छी लग रही हो सिल्क तुमने अबराहम को खराब कर दिया सुरियाना इससे ज्यादा तेरा बुरा हाल क्या होगा तेरे दुश्मन भी अब तुझे खफानी है हलो सिल्क कौन है मैं हूँ कौन बोल रहा है अर्विन सेट कौन चाहिए कौन नहीं क्या चाहिए पूछिये पैसा वह भी पूरा कहा ना वापिस कर दूंगी कहा भागी जा रही हूं घर है ना तुम्हारे पास गिरवी सुनिये मेडम बस फिल्म करते ही पैसे वापिस कर दूंगी देखी थी आपकी लास्ट फिल्म और खाली थीटर भी देखे थे अब आपको कौन फिल्म देगा अगले हपते तक पैसे वापिस नहीं मिले तो खर गया मुझे नहीं पता था कि सिल्क इतना टूट चुकी थी कि बिल्कुली बिखर जाएगी उसे खुद नहीं पता था वो क्या करने जा रही थी अरे वाँ आप आगी मेडम आईए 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 मैं कबसे आपका इंतिजार करना था आईए ना आईए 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 आपके लिए सब कुछ रेडी है सब कुछ रेडी है सब कुछ रेडी है मतलब स्टोरी क्या है स्क्रिप्ट डायलोग्स देखिए सेक्सी स्टो मेडम मुझे समझ में नहीं आ रहा क्या चल रहा है यहां आप टेंशन मत लीजे मुझे से नहीं होगा शायद अरे सुनिये तो बात मेरी इनको देखकर आप घबरा रही है अरे आपकी बात अलगे भाई यह सब रेहरसल कर रहा है आईए आईए मेरे साथ आईए यहां बैठी है मैं आपको समझाता हूँ बैठी है देखिए आप जैसा कहेंगी न वैसे ही कर लेंगे टेंशन लेने की कोई बात नहीं है एक मिट देखिए इस समय मेरे पास फिल्म भी है और पैसे भी आपके लिए रख लीजे रख लीजे मैडम ये दोनों चीजें आपके पास इस वक्त नहीं है क्या सोच रही है कर लीजे कर लीजे मैं कहता हूँ आप एक काम कीजे आप एक छोटा सा डंक लीजे फिर रिलेक्स हो के आराम से सोचिए कोई प्राब्लम नहीं ट्रेंक जी सर देखिए एक पार अगर आपने मुद्धू के साथ काम कर ली आना तो ऐसे पैसों की जड़ी लगा दूँगा अरे आपके पीछे पैसे और फिल्म में दोलेंगी दोलेंगी ये लीजे अरे लीजे भाई सोचना क्या क्या दो अरे लीजे भाई सोचना क्या दो हम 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 गुद अरे वे अरे अरे वे बारे मेंडम आपका शॉट्रेटी है आए अ कम आण सिल्ष कम आण अथा पहर अज़ा राजु छल्दी कंजी आँ पुलिस राजु भाग मेंडम ए चंदिगरो मेह, आपकेरा तोलगे मेरी नहीं पहर से अपेसे, अच्दीकरो, अच्दीकरो, आपकेसे. ए अच्दीकरो, अच्दीकरो, आपकेसे नहीं हो, है। ए मैठम, भागल होगी हो गया। अम्मा, तुम सेल को ना? एए, मैणम, एए! एए, मैणम, एए, मैणम, एए, मैण मोगी रिए, कर दो… जब सकता बुटन estás और में प्सकताओ करत रखंगी प्सकताना बिल्म और फेल राव झाल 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 इंक प्सकता बेडिब जल वो सिल्क नहीं, रेश्मा भागी थी वहां से वो रेश्मा जो अपना नाम बनाना चाहती थी वो यो कैसे दिखा देती, कि वो अपनी पैचान भी खो चुकी है प्रवा पुए नाम बना नाम गजार का उ जांपना से कि वो चाहती थी पैन डिस्दे रेश्मा तस्ट्न और नाम मुव्ह Must आरीनषै में प्रवा है रदो रेश्मा ? कि वो भाव रिवा वह घॉ कि वो मैं वोιο maggुकी है कि आप हाथ मों धोलीजिए अगर किसी भी चीज़ की ज़रुद्ध होगी तो मुथ्धु आपको दिखा देगा आए मेंडम चाहिए कमान सिर्क पिक अप तुमारे लिए इतना बड़ सप्राइज लेकर आए उठा ना इस वक्त सिल से बात नहीं हो पा रही है शायद वो घर पर नहीं है अच्छा मुझे भी कहीं बाहर जाना है तो कल्सुबा चलते हैं हाँ ठीक है ओके कंग्राइट्स वड़ फिल्म क्या काम किया है सब लोग तारीफ कर रहे थे मेरी शिर्ट की बटन्स तूट के चाती प्राइड से इतनी चोड़ी हो गई थी फिर क्या चीज थी जो मिसिंग थी मैं तो पाटी में था पर माइंड कहीं और सिल्क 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 दिमाग में उसी के नाम की घंटी बज़ रही थी और वो थी कि फोन ही नहीं उठा रही थी इस्क्यूज मी हलो तुम्हारा भी अजीब है सिल्क जब मैं तुम्हें इग्णोर करता था तुम सब जगा दिखती थी अब मैं तुमसे मिलना चाहता हूँ और तुम्हारा पता ही नहीं है अपने आप पर रहम करो एब्रहाम एक अच्छी सी लड़की धून लो एक बात सुनो तुम्हारे लिए एक बहुत बड़ा सप्राइज है मुझे अपने अगली फिल्म में ले रहे हूँ उससे भी बड़ी बात है तो आजाओ इस वक्त इस वक्त नहीं मैं इस वक्त एक बोरिंग पार्टी में बोरिंग लोगों के साथ बैठाओं कौन-कौन है वो ही पुराने पापी सुर्यकांद, रमकांद, विजयन, वेंकट, सल्वा गनेश सबको मेरी तरफ से बाय बूल देना कहां जा रही हो सोने जा रही हूँ नीन दा रही है सुबा आ जाना हाँ ठीक है प्रामस प्राइम साब, आपकी पार्टी है, आप ही को ढून रहे हैं, हम कहां गायब हो गयते हैं इतनी देर कहां थे सिल्क से बात कर रहा था जब बस खड़ी है तो क्यों भाग कर उसे पकड़ रहे हो बेकार है वो उससे तो कभी बात कर सकते हो, enjoy the party वैसे, क्या कह रहे थी मैडम आप सबको बाई कह रही थी कहीं जा रही है ठीक ही है रमाकांत चले जाना चाहिए उसे वैसे भी उसके लिए यहां बचाई क्या है बच्छ आपनाल रहे है 5 पारिफ़ करो logis भार है कर दो दो ये पंसी प्रेया जो ुड़ के झाल गैट वाल वडे हम ग wollen और वाल वग तविवक व direct वड़ कर दो हीन खेज़ कर लब 않 पना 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 भाल कर दो दो खुड़ जड़ दो टो पटो ऑए ब ए और अ को जो जटता। झाल! तुझ, झाल, झाल! झाल, झाल. सेलक, सेलक, सेलक! झाल झाल जिन्दगी जब मायूस होती है तब ही मैसूस होती है ऐसे ऐसे सवाल सामने आ जाते हैं जिनके जवाब किसी गाइड में नहीं मिलते मा ने दर्वाजा खुलते ही गले से क्यों नहीं लगा लिया ये बात समझ में क्यों नहीं आई कि एक स्टार को चाहने में और उसी से प्यार करने में बहुत फर्क है जिससे तुमने अपने लिए लड़ना सिखाया उट तुम्हारे लिए क्यों नहीं लड़ा हर कोई कमर में हाथ ड़ना चाहता था किसी ने भिस सिर पे हाथ क्यों नहीं रखा लाइबरी में भी पेच टर्न होने की आवाज आती है साइलन्ट जून में भी कोई न कोई हौन बजा ही देता है पर जब तालिया सुनने वाले कानों में कालियों की आवाज भी ना आए तो जिन्दगी खाली थियाटर जैसे हो जाती है सिर्क सही थी या गलत पता नहीं इंसान की जिन्दगी का केज बहुत लंबा चलता है लेकिन फैसले सारे उपर ही होते हैं उपर सिर्क तो उपर भी आफ़त ही मचा रही होगी सिर्क वार्ण नहें हर अ झालाो अहiren वहा हर ल Алекс कर दो आ को अ लेख ले लट सब्टेसं कर लेखります चुनाला, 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 अब मेर जवा हो गई अरे, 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 अलाला, उलाला, उलाला, तु हमेरी फ्रेंदेजी चुनाला, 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 अब मेर जवा हो गई कि अच्छु आजो तुने तु दिल्ले मारी सिटी तेज इन गाला पे इक पपी मिधी मिधी आजो तुने तु दिल्ले मारी सिटी तेज इन इन गाला पे इक पपी मिधी यौबन तेरा सावन भारा भीग गया तु ये मेरा तुने ही पर साथ कराए चाकड़े यौबन बेचारा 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 उलला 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 तु हमरी पंजाती यो ऑचे झांड़ोब God मैं जब मोर्त हो दया किरा के अपना पल्लु पारवार कर देती हो हम को बेकरार किरा के अपना पल्लु पारवार कर देती हो हम को बेकरार आग लगाए तुनी चन में क्या करेंगे भरू बेचारा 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 चरेंगे हम तुछ को लड़की तु है बड़ी भुंबात अफो अपना बेचार यजा बेचार यजा